नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो चुनाव से संबंधित मैं आपके लिए लेके आया हूं, क्योंकि चुनाव के दौरान कुछ विशेष परिस्थितियां हमारे सामने आ जाती हैं। वे कौन-कौन सी परिस्थितियां हैं इसके बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, और अगर इस तरह की परिस्थिति आ जाती है तो हमें उन पर कैसे कार्रवाई करनी है, क्या-क्या कार्य करना है, ये सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करना है। ये वीडियो सभी पीठासीन अधिकारी और अन्य मतदान कर्मियों के लिए आवश्यक है, क्योंकि ये परिस्थितियां सभी के सामने आती हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की INFORMATIVE VIDEO आपको एक प्लेटफॉर्म पर मिले तो उसके लिए मैंने INFORMATIVE VIDEO WhatsApp group और INFORMATIVE VIDEO Telegram group बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या-क्या परिस्थितियां आ सकती हैं मतदान संबंधी विशेष परिस्थितियां। एक परिस्थिति है हमारी पोस्टल बैलेट पेपर, यानी आपकी वोटर लिस्ट में PB लिखा हो या पोस्टल बैलेट आपको डालना हो, पोस्टल बैलेट से मतदान करना हो तो किस तरह से आपको मतदान करना है, और अगर वोटर लिस्ट में PB लिखा हुआ है तो आपको क्या करना है। दूसरी परिस्थिति हमारे सामने आ जाती है CSV यानी क्लासिफाइड सर्विस वोटर्स। CSV की वोट किस तरह से डलेगी उसके बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करेंगे। तीसरी परिस्थिति है हमारी चैलेंज यानी चुनौती अभ्याक्षेप वोट। अगर चैलेंज हो जाता है किसी की वोट को तो उस कंडीशन में हमें क्या करना है। चौथी परिस्थिति हमारी होती है टेंडर वोट यानी निविदित मत। टेंडर वोट की कंडीशन में हमें क्या करना है। पांचवी परिस्थिति EDC द्वारा मतदान किस तरह से होता है। छठी परिस्थिति है अशक्त मतदाताओं द्वारा मतदान किस तरह से किया जाएगा। सातवीं परिस्थिति हमारी होती है विवादित आयु के मतदाता द्वारा मतदान। आठवीं ASD मतदाताओं द्वारा मतदान। और नौवीं परिस्थिति मतदाता द्वारा मतदान के दौरान मतदान से इनकार अगर कर दिया जाए तो उस कंडीशन में हमें क्या करना है। नेक्स्ट है मतदाता द्वारा नियमों की अवहेलना। अगर कर रहा है कोई मतदाता नियमों की अवहेलना, उस कंडीशन में हमें क्या करना है। और अगली परिस्थिति है VVPAT पर मतदाता को भिन्न चिन्ह अगर दिखाई दे और वो आरोप लगाए कि मैंने जिसको वोट दिया उसको वोट नहीं गया, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है। और नेक्स्ट परिस्थिति है EVM या VVPAT खराब होना। तो सभी परिस्थितियों में हम एक एक करके चर्चा करेंगे विस्तार से। वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए। सबसे पहली परिस्थिति है पोस्टल बैलेट हेतु अहर मतदाता, यानी पोस्टल बैलेट कौन डालता है, कौन वोट डालता है। प्रॉक्सी वोटिंग का विकल्प नहीं चुनने वाले, मान लीजिए कोई सेवा, सभी सेवा मतदाता हैं, सशस्त्र बल है, भारत के बाहर नियोजित वोटर है, राज्य के बाहर तैनात सशक्त बल है और उनके रहने वाली पत्नी है, वैसे तो उनके लिए प्रॉक्सी वोटिंग का प्रावधान होता है, लेकिन अगर उसको वे नहीं चुनते तो वे पोस्टल बैलेट से वोट डाल सकते हैं। उसके साथ साथ कौन? फार्म बारह पर आवेदक विशेष मतदाता भी फार्म बारह पर आवेदन कर सकते हैं, जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, गवर्नर, मंत्री, अध्यक्ष, नीति आयोग, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, विधानसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष, सचिवालय के सचिव और उसके साथ रहने वाली पत्नी। फार्म बारह पर आवेदक निर्वाचन ड्यूटी में लगे समस्त कर्मी, वाहनों के ड्राइवर, कंडक्टर, ये भी फार्म बारह बारह लेके उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। फार्म बारह डी पर आवेदक अनुपस्थित मतदाता, फार्म बारह डी लेंगे वे जो अनुपस्थित मतदाता होते हैं। आवेदक 80 वर्ष से अधिक आयु के वरिष्ठ मतदाता हों, वे भी कर सकते हैं बारह डी लेकर। मतदाता सूची में पीडब्ल्यूडी, यानी अगर मतदाता सूची में पीडब्ल्यूडी किसी के नाम से लिखा हुआ है, पर्सन विद डिसेबिलिटीज, चिन्हित दिव्यांग मतदाता, वे बारह डी का उपयोग करके भी पोस्टल बैलेट से मतदान कर सकते हैं। स्वास्थ्य, डाक यातायात, विद्युत संचार, आवश्यक सेवाओं में सेवारत मतदाता इस तरह का मतदान कर सकते हैं, या कोई कोविड से प्रभावित है वो भी इस तरह का मतदान कर सकता है। निर्वाचन ड्यूटी में लगे सभी कार्मिक ड्यूटी आदेश लेंगे एक और इपिक की कॉपी के साथ, एक इपिक की कॉपी लगाएंगे, फार्म बारह जमा करेंगे। जब फार्म बारह जमा कर दिया जाएगा, रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा सभी अहर सेवा मतदाताओं को ईटीपीबी पोस्टल बैलेट और अन्य अहर आवेदक का परीक्षण कर पोस्टल बैलेट जारी किया जाएगा। और जहां पर जिसका पोस्टल बैलेट जारी कर दिया, जब हमने फार्म बारह जमा किया तो वो पोस्टल बैलेट जारी कर देंगे, तो जहां जिसका जारी कर देंगे उसकी मतदाता सूची की चिन्हित प्रति पर PB अंकित किया जाएगा। अच्छा, यहां पर मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं, जब आपका PB जारी हो गया और मतदाता सूची पर PB लिख गया और बाई चांस आपकी ड्यूटी कट गई, तो तब आप वोट पोस्टल बैलेट से ही डाल सकते हैं, EVM से नहीं डाल सकते। तत्पश्चात PB जारी होगा, जिसके लिए निम्नलिखित प्रारूप भेजे जाएंगे। तेरह ए मतदाता की घोषणा, तेरह बी कवर ए लिफाफा के, तेरह सी कवर बी लिफाफा ख, यानी ये आपको मिलेंगे, मतदाता की घोषणा मिलेगा आपको तेरह ए, तेरह बी यानी का कवर ए मिलेगा आपको, तेरह सी कवर बी मिलेगा लिफाफा बी, और डी PB भरने हेतु दिशा निर्देश। ये चार आप चीज आपको मिलेंगी। मतदाता घोषणा प्रारूप तेरह ए भरेगा, हस्ताक्षर करेगा और बैलेट पेपर का सीरियल नंबर इसमें लिखेगा और राजपत्रित अधिकारी वहीं पर बैठे रहते हैं, उनसे उसको प्रमाणित कराएगा। जब प्रमाणित हो जाएगा उसके बाद क्या करेंगे, मतदाता पोस्टल बैलेट के पेपर पर मत का अंकन करेगा, छोटे लिफाफे यानी तेरह बी जो आपको मिला हुआ है कवर ए में मतपत्र रखकर सील करेगा, यानी उसके ऊपर गोंद लगा देगा। तेरह बी लिफाफे पर मतपत्र का सीरियल नंबर लिखेगा।
घोषणा पत्र तेरह ए जो स्व स्व हस्ताक्षरित और राजपत्रित अधिकारी से प्रमाणित होगा, को छोटे लिफाफे तेरह बी के साथ बड़ा लिफाफा तेरह सी में रखकर चिपकाकर दिया जाएगा। मतदान कर्मी फैसिलिटेशन सेंटर पर रखे बैलेट बॉक्स में पोस्टल बैलेट का लिफाफा डालेंगे, जबकि अन्य डाक द्वारा रिटर्निंग ऑफिसर को समय से पोस्टल बैलेट भेजेंगे। मतदाता सूची की चिन्हित प्रति पर PB अंकित होने के बाद संबंधित मतदाता केवल पोस्टल बैलेट द्वारा ही मतदान कर सकेगा। अगर मान लीजिए PB अंकित हो गया एक बार, मोहर लग गई, उसे मतदान स्थल पर EVM द्वारा मतदान का अधिकार नहीं होगा, तब वो मतदान स्थल पर जाएगा। अगर उसकी ड्यूटी भी कट गई है तो वो केवल EVM से मतदान नहीं कर सकता, केवल पोस्टल बैलेट से ही मतदान करेगा अगर उसकी चिन्हित प्रति पर उसका आ गया है। उसके बाद CSV द्वारा प्रॉक्सी मतदान या प्रोक्स मतदाता से मतदान, जो CSV वाले होते हैं वे किस तरह से करते हैं, जैसे सेवा मतदाता होते हैं, सशस्त्र बल होते हैं, भारत के बाहर नियोजित वोटर होते हैं, राज्य के बाहर बाहर तैनात सशस्त्र बल होते हैं और उनके रहने वाली पत्नी CSV होते हैं, वे उनको CSV बोलते हैं। तो ये मतदान किस तरह से करते हैं? CSV मतदाता अपने मतदान स्थल के किसी मतदाता को, अपने उसके मतदान स्थल पर कोई मतदाता, उसका भाई हो, चाचा का लड़का हो, चाचा हो, किसी को भी तेरह एफ पर एक तेरह एफ फॉर्म होता है, रिटर्निंग ऑफिसर के समक्ष आवेदन करके प्रॉक्सी या परोक्ष मतदाता के रूप में अधिकृत करते हुए समस्त भावी निर्वाचन में अपना मतदान कर सकता है। उसको तेरह एफ फॉर्म में रिटर्निंग ऑफिसर के साथ आवेदन करेगा और कह देगा कि मैं इसको अपना प्रॉक्सी नियुक्त करता हूं, और जब उसे नियुक्त कर देगा तो वो उसका प्रॉक्सी उसका वोट डालेगा और तेरह जी पर रिटर्निंग ऑफिसर के समक्ष आवेदन कर उसमें परिवर्तन भी कर सकता है। अगर उसे चेंज करना है, उसने उसको कर दिया तेरह एफ पर और चेंज करना है तो तेरह जी उसे भरना पड़ेगा। प्रॉक्सी मतदाता के बाएं हाथ की मध्यमा उंगली में अमिट स्याही लगाई जाएगी। अब आप उसने प्रॉक्सी किसी को नियुक्त कर दिया, मान लीजिए कि उसने अपने गांव में अपने चाचा के लड़के को, अपने भाई को प्रॉक्सी नियुक्त कर दिया, तो उसे चाचा के लड़के को अपनी वोट भी डालनी है, तो क्या करेंगे, जब जो बाएं हाथ की उंगली होती है जिस पर आपकी रियल लगती है आपकी, उसके बराबर वाली उंगली जिसे मध्यमा कहते हैं, उस पर अमिट स्याही लगेगी और पहली वाली पर उसकी खुद की स्याही लगेगी, तो उसकी दो स्याही लगेंगी प्रॉक्सी वाले की। तर्जनी पर उसकी खुद की स्याही लगेगी, जो उसकी तर्जनी होती है उसकी बराबर वाली उंगली पर प्रॉक्सी वाली साइन लगेगी, तो दो वोट डालेगा प्रॉक्सी जिसे नियुक्त कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं, तीसरी कंडीशन आ जाती है हमारी चैलेंज या चुनौती या अभ्याक्षेप वोट। मान लीजिए ये क्या होता है, अभिकर्ता द्वारा मान लीजिए कोई वोटर जो मतदाता है वो प्रथम मतदान अधिकारी के पास आता है, प्रथम मतदान अधिकारी देखता है उसको और देखने पर वोटर लिस्ट में उसका नाम ढूंढता है और फिर जोर से उसका नाम बोलता है। जैसे ही वोटर लिस्ट में वो जोर से नाम बोलता है तो पीछे से अभिकर्ता द्वारा मतदान, मतदाता की पहचान के संबंध में आपत्ति कर दी जाती है। अब आपत्ति कर दी कि ये गलत मतदाता है, अब वो कह रहा है मैं सही हूं और वो कह रहा है ये गलत है, तो उसमें क्या करना क्या है, पीठासीन अधिकारी के पास दो रुपये फीस जमा करके रसीद ली जाएगी। वो एजेंट दो रुपये जमा करेंगे जो आपत्ति कर रहे हैं और एक रसीद ले लेंगे। उसके बाद सर्वप्रथम चुनौती करने वाले को अपनी बात सिद्ध करने की जिम्मेदारी होगी। जो चुनौती कर रहा है वो अपनी बात पहले सिद्ध करेगा, भाई सिद्ध कर दो, कि इससे बात करवा दो, दो चार आदमियों से बात करवा दो कि ये गलत है या सही है। तत्पश्चात उसके बाद जो मतदाता है उसको अपना पक्ष रखने का अवसर दिया जाता है कि तुम अपना पक्ष रखो, अपनी पहचान के चिन्ह दिखाओ कि किस तरह से आप वो सही हो या नहीं हो। मतदाता सही पाए जाने पर, अगर मतदाता दो कंडीशन होंगी, या तो मतदाता सही पाएगा या गलत पाएगा। गलत पाएगा तो उसके विरुद्ध कार्रवाई होगी। वैसे तो अगर ऐसा होता है तो वो पहले ही चला जाता है, पहले ही वहां से लाइन से भाग जाता है। अगर ऐसी कंडीशन होती है वो जिद पड़ जाता है नहीं मेरी वोट है, तो उसमें आपको उसकी जो पहचान है उसको देखने पड़ेंगे, आधार कार्ड देखना पड़ेगा, सब चीज उसकी देखनी पड़ेगी। और अगर वो सही पाया गया तो पीठासीन अधिकारी जो फीस है दो रुपये उसको जब्त कर लेगा और मतदाता को सामान्य प्रक्रिया से मतदान की अनुमति दे देगा कि भाई जाओ तुम सही हो, तुम वोट डाल लो। चुनौती सही होने पर फीस वापस की जाएगी। और चुनौती अगर सही है, ऐसा भी हो सकता है जो, जो एजेंट ने चुनौती दी थी उसकी सही है तो उसकी दो रुपये वापस कर दिए जाएंगे और दो रुपये वापस करके फर्जी मतदाता को पुलिस को सौंप दिया जाएगा। तो ये कंडीशन होती है जब किसी को चैलेंज किया जाता है। उसके बाद अगली कंडीशन होती है टेंडर या निविदित वोट। टेंडर निविदित वोट क्या होता है? मान लीजिए कोई प्रथम मतदान अधिकारी के पास मतदाता आता है, यदि कोई मतदाता वोट देने आता है तो प्रथम मतदान अधिकारी को यह ज्ञात होता है कि पूर्व में उस व्यक्ति के स्थान पर किसी अन्य ने मत दे दिया है, यानी वोटर लिस्ट में पहले से ही निशान लगा है, भाई इसकी तो वोट डल गई, तो टेंडर वोट की प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो उसमें आपको टेंडर वोट की प्रक्रिया अपनानी है। तो टेंडर वोट की प्रक्रिया में क्या करना है, टेंडर मतदाता की पहचान की पुष्टि करके मतदाता की प्रविष्टि मतदाता रजिस्टर में नहीं अपितु प्रारूप सत्रह ख में की जाएगी। तो उसका जो आपका मतदाता का रजिस्टर है उसकी तो वोट पल गई, क्योंकि उस नाम से वोट डल गई और वो सत्रह ख रजिस्टर में भी एंट्री हो गई। तो अब सत्रह ख में तो हम दोबारा एंट्री नहीं करेंगे, लेकिन उसके लिए एक प्रारूप सत्रह ख होता है, सत्रह क में नहीं करेंगे, सॉरी सत्रह ख में करेंगे, तो एक प्रारूप होता है उसमें उसकी एंट्री की जाएगी।
और टेंडर मतदान हेतु मत मतपत्र से उसका मतदान कराएंगे, उसे मतपत्र जारी करेंगे और मतपत्र को अलग से टेंडर मतपत्र के लिफाफे में गोपनीय रखेंगे। और वो जो मतपत्र होगा वो आपका एक लिफाफा होता है जिसमें आपका सत्रह ख भी जाता है, लिस्ट जाती है और उसमें टें, उसमें टेंडर मत लिखेंगे। इस लिफाफे को मतदान की समाप्ति के पश्चात सील कर देंगे, क्योंकि हो सकता है एक से ज्यादा इस तरह के आ जाए, उसको सील कर देंगे। और आखिरी का मतपत्र जारी करेंगे, जैसे आपको 20 मिलेंगे तो उसमें लास्ट वाला इसमें जारी कर देंगे। अब नेक्स्ट कंडीशन आती है हमारी EDC द्वारा मतदान। EDC द्वारा मतदान किस तरह से किया जाता है? अब कुछ लोग पोस्टल बैलेट का यूज कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो EDC द्वारा मतदान के बारे में जानते हैं। कर्मी जो विधानसभा में ड्यूटी करता है, मान लीजिए कोई कर्मी है, वो, वो जिस विधानसभा में उसकी वोट है उसी विधानसभा में अगर उसकी ड्यूटी लग जाती है तब वो EDC से कर सकता है, क्योंकि जिस, वैसे ऐसा होता नहीं है, अगर आप किसी मत विधानसभा में हैं तो आपकी ड्यूटी अन्य विधानसभा में ही लगती है ज्यादातर। कभी-कभी ऐसी कंडीशन आ जाती है तो उसमें आप पोस्टल बैलेट भी यूज कर सकते हैं। EDC के चक्कर में बहुत कम लोग पढ़ते हैं, लेकिन मेरा फर्ज है आपको EDC के बारे में बताना। तो जो विधानसभा में ड्यूटी करता है तो EDC का प्रयोग कर सकता है वो। उसके लिए उसे करना क्या होगा, EDC का आवेदन प्रारूप बारह कै पर किया जाता है। जो बारह कै होता है उस पर आवेदन किया जाता है। प्रस्थान के समय एआरओ द्वारा मतदाता को EDC दिया जाएगा। जो मतदाता है उसे EDC दे दिया जाएगा। प्रमाण पत्र होता है एक EDC का। मतदेय कर्मी मतदान स्थल पर EDC जमा करके सामान्य मतदाता की तरह मतदान कर सकता है। मान लीजिए जहां पर उसकी वोट है, मान लीजिए हमारी, हमारे ही बूथ पर ड्यूटी है, हम वहां भी वोट डाल सकते हैं, वो उसको जमा कर देंगे, क्योंकि EDC का एक लिफाफा आता है उसमें उसको जमा कर देंगे। सामान्य मतदाता की तरह मतदान वे कर सकते हैं, लेकिन अपने बूथ पर मतदान नहीं कर सकते। ये ध्यान रखें, EDC वाले अपने बूथ पर मतदान नहीं कर सकते क्योंकि उनकी वोटर लिस्ट में EDC लिखा जा, लिखा जाता है। अब नेक्स्ट कंडीशन है अशक्त मतदाताओं द्वारा मतदान। अशक्त मतदाताओं द्वारा मतदान किस तरह से कराना है? 18 वर्ष से अधिक उम्र का एक सहायक अनुमन्य होता है उनके लिए, जो 18 वर्ष से अधिक उम्र का हो, छोटा नहीं, अशक्त है, उसके साथ 18 वर्ष से अधिक उम्र का कोई आ सकता है। प्रारूप चौदह के एक प्रारूप दिया जाता है चौदह के पर ऐसे मतदाता का अंकित, अंकित करके उनका हस्ताक्षर और अंगूठा लिया जाता है जो किसी को साथ लेके आए हैं वोट डालवाने के लिए। सभी व्यक्ति द्वारा एक मतदाता का ही प्रयोग किए जाने और गोपनीय रखने के आशय की घोषणा पीओएचबी के अनुसार अनुलग्नक 10 पर की जाती है। लेकिन मैं आपको बताऊं, अगर इस तरह का आ जाता है तो आप इसके चक्कर में ज्यादा ना पड़े तो बेटर है, वैसे ही वोट डलवा दें, कोई दिक्कत नहीं होती।
अगर कोई आपत्ति करता है तब इस, आप इसका यूज कर सकते हैं, लेकिन नॉलेज आपको होनी चाहिए। नेक्स्ट है विवादित आयु के मतदाता और मतदान। विवादित आयु ये क्या होता है, इसका भी अलग से फॉर्म आता है। आयु के विवाद की दशा में मान लीजिए कोई बच्चा सा आ गया, उसकी वोट बनी हुई है और आपको लग रहा है इसकी उम्र तो कम है, तो उसमें मतदाता द्वारा पीओएचबी पर दिए गए अनुलग्नक सात में घोषणा पत्र हस्ताक्षरित किया जाएगा, घोषणा पत्र उसका भरा जाएगा। इस तरह का वैसे ऐसा होता नहीं है क्योंकि अब बहुत ही सावधानी से वोट बनाई जाती है, उनके आधार कार्ड लिए जाते हैं, तो इस तरह की कंडीशन आपके सामने नहीं आएगी और आपको इनके इसके चक्कर में भी ज़्यादा पड़ने की जरूरत नहीं है। जो इस तरह के होते हैं, अशक्त होते हैं, अंधे निशक्त होते हैं, इनके चक्कर में ज़्यादा ना पड़े तो बेटर रहेगा कि इन फार्मों के चक्कर में वैसे नियम के अनुसार आपको ऐसा करना होगा। ऐसे मतदाताओं का विवरण पीओएचबी के अनुलग्नक नौ के अनु-, अनुसार भाग एक पर अंकित किया जाएगा। जिन मतदाता द्वारा घोषणा करने से इंकार किया जाएगा उनका विवरण भाग दो पर अंकित किया जाएगा। अब बात करते हैं ASD मतदाताओं द्वारा मतदान। जब आप मतदान से एक दिन पूर्व सामग्री प्राप्त करते हैं तो आपको एक वोटर लिस्ट मिलती है और वोटर लिस्ट के साथ-साथ आपको एक लिस्ट भी मिलती है जो होती है ASD मतदाताओं की लिस्ट। पीठासीन अधिकारी को ASD यानी ए से हमारा मतलब है एब्सेंटी अनुपस्थित, एस से हमारा मतलब है शिफ्टेड और डी से मतलब है डुप्लीकेट मतदाताओं की सूची उपलब्ध कराई जाती है। अब आप ये ध्यान रखिए, ASD मतदाताओं से पीओएचबी के अनुलग्नक 16, जो आपको प्रपत्र का एक वो मिलेगा तो उसमें अनुलग्नक 16 है कि घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर कराया जाता है, कोई ASD मतदाता आपके सामने आता है और इसका एक अलग से प्रारूप भी भरा जाता है। एब्सेंटी आपके भाग एक में आ जाएंगे और शिफ्टेड आपके भाग दो में आ जाएंगे। उसमें भाग दो जिसे घोस्ट कहते हैं, घोस्ट में आपके शिफ्टेड आ जाएंगे। अब ये होते क्या है, एब्सेंटी तो वे होते हैं जो लोग बाहर रहते हैं लेकिन उनके घर परिवार या उनके मकान वहां पर बने हुए हैं तो उनको एब्सेंटी की श्रेणी में रखा जाता है। और शिफ्टेड वे होते हैं जिनके घर परिवार भी वहां से चले गए, उनको घोस्ट भी बोलते हैं। तो इसमें आपको हस्ताक्षर मतदाता रजिस्टर के हस्ताक्षर के साथ ऐसे अगर कोई आता है आपके सामने इस लिस्ट में से, उनकी आपको विशेष डिटेल अलग से रखनी होगी क्योंकि अलग फार्म में भरना पड़ता है ASD लिस्ट में से कितने लोगों ने वोट डाला। तो मतदाता रजिस्टर पे जब उसके हस्ताक्षर आप कराएंगे तो अंगूठों का निशान भी लिया जाएगा, दोनों लिए जाएंगे, हस्ताक्षर भी और अंगूठों का निशान भी, और उपलब्धता की स्थिति में उनकी वीडियोग्राफी भी कराई जाएगी। अगर आपके यहाँ वीडियोग्राफी है तो उसको भी आप उसे करा लें, क्योंकि एब्सेंटी लिस्ट में से जो लोग वोट डालने के लिए आते हैं आपको वोट तो डलवाना पड़ेगा ASD मतदाता वालों में से। हालांकि वे लोग आते नहीं, बहुत कम आते हैं, बहुत कम चांसेस होते हैं, इतना ज़्यादा रिस्क नहीं लेते हुए लोग। तो अगर आते हैं तो आप उनको इस तरह से उनका एक प्रमाण पत्र भरवा लीजिए और उसको वोट डलवा दीजिए।
नेक्स्ट आपका एक कंडीशन ये बहुत आती है कि VVPAT पर मतदाता को भिन्न मत या चिन्ह दिखाई दे। वो आके कहे कि मैंने वोट डाली ए को और वोट चली गई बी को, यानी बत्ती दूसरी की जली या उसे दूसरी VVPAT पे दूसरी पर्ची दिखी। हालाँकि ऐसा नहीं होता, बहुत कम लोग होते हैं जिस तरह के आरोप लगाते हैं, ऐसी बहुत कम कंडीशन होती है। अगर ऐसी है तो वो मशीन आपकी खराब है, वो चेंज होगी। वैसे ऐसी कंडीशन कभी नहीं होती क्योंकि वे लोग झूठ बोलते हैं। तो इसमें आपको करना क्या है, शिकायत करने पर मतदाता से नियम उनचास एम ए, एक नियम उनचास एम ए होता है, इसका फॉर्म होता है, के अंतर्गत घोषणा पत्र पर सबसे पहले हस्ताक्षर लेंगे। उस पर आप घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर उनसे ले लें। उसके बाद मतदाता रजिस्टर पर उसी मतदाता के अगले क्रमांक पर पुनः प्रविष्टि करके अब उसे उसकी चेक करवानी पड़ेगी। वो कह रहा है कि उसे आप कहेंगे ठीक है भाई, तुम्हें, तुम कह रहे हो कि मैंने वोट इसे डाला और पर्ची इसकी निकल के आई, मैं तुम्हारी दोबारा वोट डलवा दूंगा। अगर आप सच्चे हो तो हम मशीन को चेंज कर देंगे, अगर आप झूठे हो तो आपको जेल जाना होगा। तो अगर वो झूठ बोल रहा है तो वो वहां से खिसक लेगा, सीधी सी बात है। और अगर वो फिर भी अपनी बात पर अड़ा हुआ है तो आपको करना क्या है, मतदाता रजिस्टर पर उसी मतदाता की अगले क्रमांक पे, हो सकता है बीच में एक दो और आ जाएं, कोई दिक्कत नहीं है, दो तीन के बाद भी आप उसकी एंट्री कर सकते हैं। अगले क्रमांक पर पुनः प्रविष्टि करके हस्ताक्षर और अंगूठा निशान भी लिए जाने के पश्चात अभियुक्ति का जो कॉलम होगा, अभियुक्ति के कॉलम में परीक्षण मत लिखा जाएगा, उसमें लिख देंगे परीक्षण मत। बैलेट बटन दबाने के पश्चात पीठासीन अधिकारी और मतदान अधिकर्ताओं के समक्ष मतदाता द्वारा परीक्षण मतदान किया जाएगा, जिसकी प्रविष्टि मतदाता मतपत्र लेखा, जो मतपत्र लेखा है सत्रह गए, उसके भाग एक के क्रमांक पांच में भी दी जाएगी, क्योंकि ये आपको मशीन से घटानी होगी। EVM गलत भी हो सकती है, EVM सही भी हो सकती है। मान लीजिए EVM सही है, उसने झूठ मतदान झूठ बोला तो वो वोट घटानी भी पड़ेगी। तो इसमें आपको मतपत्र लेखा के भाग एक के क्रमांक पांच में उसकी एंट्री आपको देनी होगी। शिकायत गलत सिद्ध होने पर मतदाता रजिस्टर में अभियुक्ति के कॉलम में भी अंकित की जाएगी। जो अभियुक्ति आपने डाली कि हमने परीक्षण मत कराया, तो उसकी शिकायत में वहां पर डाला जाएगा इसकी शिकायत गलत पाली पाई गई, इसके खिलाफ कार्रवाई की गई। शिकायत सही पाए जाने पर स्थिति में मतदान बंद करते हुए सेक्टर मजिस्ट्रेट के माध्यम से रिटर्निंग ऑफिसर को सूचित किया जाएगा और नई EVM और VVPAT से विधिवत अग्रिम मतदान कराया जाएगा। अगर उसकी शिकायत सही है तो नई मशीन आपकी यूज की जाएगी। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, इससे आप बेफिक्र रहें, ऐसी कंडीशन आपके सामने नहीं आएगी। एक कंडीशन आ जाती है कि मतदाता द्वारा मतदान के दौरान मतदान से इनकार कर दे, रजिस्टर में उसने एंट्री कर ली और फिर वो कहने लगे कि मैं तो वोट नहीं डालता, हालांकि ऐसी कंडीशन होगी तो उसे आप अपने अनुसार हैंडल कर लीजिए, लेकिन नियम क्या है वो मैं आपको बताता हूं। मतदाता की पहचान होने, मतदाता रजिस्टर में प्रविष्टि होने अथवा अमिट स्याही लगने या बैलेट बटन दबाने के पश्चात मतदाता द्वारा मतदान से इनकार करने पर मतदाता रजिस्टर में उस व्यक्ति के अभियुक्ति के कॉलम में पीठासीन अधिकारी द्वारा मतदान से इनकार किया लिखकर हस्ताक्षर करते हुए उस मतदाता से भी हस्ताक्षर कराया जाएगा अगर वो इनकार कर रहा है। वैसे तो आप उसे समझा लें, भैया नु वोट डाल दे, नहीं तो ये डालनी तो नोटा पे ही डाल दे, क्यों हमारे बिना मतलब के कागज फालतू करवा रहे हो, तो वो नोटा पे डाल देगा, उसे कोई पसंद नहीं है। तो वैसे अगर नियम है तो नियम में आपको इस तरह से करना होगा। अगले मतदाता को बुलाकर विधिवत मतदान कराया जाए। यदि बैलेट बटन दबाने के पश्चात अंतिम मतदाता द्वारा मतदान से इनकार किया जाए तो पीठासीन अधिकारी उस मतदाता की अभियुक्ति के कॉलम में मतदान से इनकार किया लिखकर पीठासीन अधिकारी और मतदाता का हस्ताक्षर कराने के पश्चात सीयू के स्विच को ऑफ करके VVPAT को डिस्कनेक्ट किया जाए और पुनः कनेक्ट करके सीयू को स्विच ऑन किया जाए। तो उसके लिए बहुत झंझट है, तो कोशिश करें कि आप उसको मना ही लें कि वो वोट डालने से मना ना करे किसी भी तरीके से। वो आपके विवेक पे डिपेंड करता है कि आपको कैसे करना है। लेकिन अगर ऐसी कंडीशन आ जाती है, वो मना कर देता और आपने बैलेट भी दे दिया, तो आपको फिर रजिस्टर पे साइन कराने पड़ेंगे, मतदाता का हस्ताक्षर कराने पड़ेंगे, पीठासीन अधिकारी हस्ताक्षर करेंगे, सीयू को स्विच ऑफ करेंगे, VVPAT को डिस्कनेक्ट करेंगे, उसके बाद VVPAT को फिर कनेक्ट करेंगे, फिर सात पर्ची कटेंगी और फिर स्विच ऑन किया जाएगा। तो इसमें बहुत झंझट हो जाएगा। तो इसलिए कोशिश करें कि ऐसी कंडीशन ना आए। नेक्स्ट आती है आपकी मतदाता द्वारा नियमों की अवहेलना। कोई मतदाता अंदर आ जाता है और नियमों की अवहेलना कर देता है तो ऐसी कंडीशन में क्या किया जाएगा? किसी मतदाता द्वारा मतदाता मतदान नियमों की अवहेलना किए जाने की स्थिति में पीठासीन अधिकारी द्वारा उसे मतदान से वंचित किया जा सकता है। मतदाता की पहचान होने, मतदाता रजिस्टर में प्रविष्टि होने, अमिट स्याही लगने और बैलेट बटन दबाने के पश्चात मतदाता द्वारा मतदान नियमों की अवहेलना करने पर उसे मतदान से वंचित किए जाने की स्थिति में मतदाता रजिस्टर के उस क्रमांक की अभियुक्ति के कॉलम में पीठासीन अधिकारी द्वारा मतदान प्रक्रिया का उल्लंघन किया। ये गलत लिखा हुआ है, इसे सॉरी कर सही कर लेना। पीठासीन अधिकारी ने मतदान का उल्लंघन नहीं किया, इसमें गलत लिखा हुआ है, इसे सही करना, यानी कि मतदाता द्वारा मतदान प्रक्रिया का उल्लंघन किया, ये लिखना है पीठासीन अधिकारी को। मतदान से वंचित किया गया, पीठासीन अधिकारी द्वारा मतदान प्रक्रिया का उल्लंघन किया गया, मतदान से वंचित किया गया, ये लिखना है जो आपको ब्लैक कलर में चमक रहा है, उसमें हस्ताक्षर कर देंगे। अगले मतदाता को बुलाकर विधिवत मतदान आपका कराया जाएगा। तो इस तरह की कंडीशन आपके सामने आ जाती हैं। मैंने सभी कंडीशन आपको बता दी, इससे अलग कोई कंडीशन आपको नजर आती है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखें। इसके साथ साथ नेक्स्ट चरण के चुनाव से दो दिन पहले मैं लाइव आऊंगा शाम को उसी टाइम जिस टाइम मैंने पहले लाइव आया था। और अगर आपकी कोई समस्या हो तो आप लाइव प्रोग्राम से जुड़कर अपनी समस्या डिस्कस कर सकते हैं। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।